सरकार की मनमानी नहीं चलेगी नहीं चलेगी यह लंबा चोड़ा का फिला हमारे सीपी लो एल्सी लो भाईयों का है जो यहां पर प्रिदर्शन कर रहे हैं होडल में मेले साफ के घर के सामने अपनी मांगों को ले करके और यह अपने संख्थन की पावर दिखा रहे हैं कि सरकार ओस में आये इनकी मांगों को माने कि दो भाई हमारे को एक्पर्ट थे मान्य मुख्यमंत्री जी इनका दुख मेरे को समझ में आया है मान्य मुख्यमंत्री महोदय जी को को कोई बिदाय कहे ना कहे मैं खुद जाके इस पास को इनके संग्यान में डालूगा और यह शे अजार से बढ़ाकर इसको शेली ठीक पर दी जानी चाहिए जिससे इनका गुजारा हो सके यह हमारे करमचारी है अगर करमचारी दुखी रहेगा तो हम सबको परेशानी होगी करम करने वाले को मज़़ूरी मिलनी चाहिए मैं भी इसका पक्स करूं लेकिन मैं अपने इन भाईयों से एक अनुरोज करूंगा हर आप दूंख में ना मरें आप घराएं बैठें अंदर चाया में बैठें पानी पीएं चाहे पीएं मैं आपसे अलोगोद कर रहा हूं अपकी तरफ से आपकी समस्या का समधान निश्चित तोर पर हम मान्य मुखबंद्रीजी से कराएंगे ऐसी कोई समस्या नहीं हो सकती है यह बात ठीक है कि आप ग्यापन देते देते परिशान हो गए हैं लेकर किसी समस्या का समय होता है आप ना जाने आपकी समस्या का कोई अच्छा समया क्या हो हम मैं खुद मान्य मुखबंद्री महुदेजी से मंगलवार को मिलके आपकी समस्या का हल निकलवाने के लिए बीचा है साँ, आवा हमारी